best laptop for powerful software in 2021 तो भई अगर आपने कोई powerful software पे काम करना है एंड भई अगर आपका budget 90,000 से लेके 2,00,000 है ये वीडियो श्पेशली आपके लिए प्लस मैं आपको कहना चाता हूँ अगर आपका budget 90,000 से कम है उसकी वीडियो मैंने पहले ही कियो ही मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएके उसको चाड़ का लेना तो स्टार्ट करते हैं अगर आपका budget 90,000 से लेके 1,10,000 हो जाता है इस प्राइज रेंज की बात कर लेते हैं असूस रॉक जब्रस जी फॉड इनकी यह दोनों लैप्टप आपको बहुत पसंद आने वाले हैं प्लस इन दोनों के जो स्पैसिफिकेशन है आपको बहुत तगड़े देखनी को मिल जाते हैं देखर अगर आपने वीडियो एक्टिक करने हैं, photo-e अब आपको सही लगता है उस लेक्तॉप के औंच चले जाना अब ही बात करते हैं में स्पैसिफिकेशन के एम आपको डीपली बता देता हूं तो सबसे पहले बात करते हैं Asus ROG Citrix G15 की तो डिस्प्ले की बात करूँ आपको 15.6 Full HD Plus डिस्प्ले मिल जाती जो की iPlus level डिस्प्ले है जो की 144 refresh rate के साथ आती है पूर साथ की बात करूँ इसमें आपको i7 भी मिल जागा 10th generation के साथ i5 भी देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात करूँ आपको 4GB मिल जागा 6GB मिल जागा अपको विड़ो 10 मिल जाती है बैटरी की बातों को 7-8 आवस का बैटरी बैकप पर वाइड करा देता अगर आपको यहावी सॉफ्टर पे काम भी करते हो ठीक है प्राइस की बात करो इसका प्राइस आपको 99 tough 1000 के back mana जो मैं specific हैं कता रहा हूँ आपको 99 tough sound के बाजबे मैं असुर्ण आपको 14 č 11 प्लस display मिल जाती जोकी image anti-glate display प्रसाघासर की बात करो आपको AMDrazen 5 भी मिल जागा 7 भी मिल जागा storage की बात करूँ आपको 8GB RAM भी मिल जाएगी 16GB RAM भी मिल जाएगी expandable आप कर सकते हो प्लस आपको 1TB SSD देखने को मिल जाएगी Graphic Card की बात करूँ आपको GTX Graphic Card भी मिल जाएगा RTX भी मिल जाएगा जतना पे करोगे उसके according आपको specification मिलते जाएगे उसके अपको बात करूँ आपको बैंटरी लाफ की बात करूँ आपको 10 hours का बैंटरी लाफ पर वाइड कर देता है प्राइज की बात करूँ यह 90,000 से स्टार्ट हो जाता है इसका प्राइज आपको 1,40,000 तक भी चला जाता है ठीक है यह specification की according है जो भी आप लेना चाहते है उसके according आप देख लेना price increase, decrease होता जाएगा तो यह main specification मैंने आपको दोंडों ही laptop के बता दिए अगर देखा जाए लोकवाइस देखा जाए तो यह ज्यादा लोकवाइस ज्यादा आपको अच्छा मिल जाता है प्लस उसके बैक सैड में आपको लाइटिंग सिस्टेम देखने को मिल जाता है जो कि आपको कस्तमाज कर सकते हो तो अगर आप as a DJ काम करते हो आपके लिए बहुत जादा सही होने वाला है उसके बाद अगर आपने as a creator काम करना है एगर आपको बजिट वाइटाऊडेच में और आपको अगर आपका बजट वग्रिट양 हो जाता इस प्राईज रिज में में दे रखे हैं लेटपुप यह दो रखे हैं जिसमें आप gaming कर सको, लाब चिंग कर सको, वीडियो एटिंग कर सको and photo editing कर सको. अगर आपने as a pro काम करना, as a professional काम काम करना, अगर आपने architecture की study करते हो, programming करते हो, as a creator काम करना चाते हो, as a developer काम करना चाते हो, आप दोनों में कर सकते हैं मतलों जो भी आप लेना चाते हो सबसे पहले बात करते हैं अगर आपने gaming भी करनी है video acting भी करनी है as a creator भी काम करना youtube videos उखरा करते हो उस पे भी काम करना चाते हो आप के लिए सबसे पहले बता देता हो तो दो laptop की बात कर ले नगाओ तो सबसे पहले बात काता है number two पर रखा है अगर इस laptop की बात करूँ तो यह gaming के लिए पोफिल्ट है as a creator अगर आपने कोई भी heavy software यूज करना है आज तक का आप normally, easily कर सकते है and number one की बात करूँ number one पर रखा है Asus of Gaming A15 इस पर भी अगर आपने gaming करनी है high graphic पर gaming करनी है प्लस भाई अगर आपने gaming lasting करनी है उसके बाद अगर आपने video acting करनी है photo acting करनी है as a creator काम करना चाते हो as a developer काम करना चाते हो कोई heavy software यूज करना चाते हो आपके लिए ये दोरो laptop perfect हो सकते है वो कैसे हो सकते है मैं आपको specification बताते है तो आपको खुद बखुदी पता चल जाएगा तो यहर पहले बात करते है इस सर्फ पर डेट रगी display की बात करने को 15.6 inch full HD plus display मिल जाते जो की 144 refresh rate के साथ आती है पर sensor की बात करूँ आपको i7 10th generation के साथ मिलता है storage की बात है आपको 16 GB RAM मिल जाते expandable आपका सकते हो plus आपको 1 TB HDD देखने को मिलती plus 256 GB आपको SSD देखने को मिल जाती graphic card की बात करूँ आपको Nvidia G4 RTX 20606 GB मिल जाता हो printing system की बात करूँ आपको Windows 10 मिल जाते है battery life की बात करूँ बिल जाएगा भी नम्बो वान की बात करूँ नम्बो वान पर मैंने रखा है Asus of Gaming A15 तो डिस्प्ले की बात हों को 15.6 inch Full HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की 144 रिफ्रेश रिट के साथ आती है जो की IPS लेवल पैनल डिस्प्ले प्रसेसर की बात हों को AMD Ryzen 7 देखने को मिलता है Storage की बात हों को 16GB RAM मिल जाते Expendable आपको 1TB HDD देखने को मिल जाते प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते Graphic Card की बात करूँ Nvidia G4 RTX 20606GB मिल जाएगा Operating System की बात को Windows 10 मिल जाते Battery Life की बात हों को 48 hours का Battery ला मिल जाता प्राइस की बात करूँ Diwali Festival में ये लैक्टप आपको 92,000 के बज़र में मिलता था लेकिन अभी इसका प्राइस जादा होगा आपको मिलेगा 1,15,000 के बज़र में या 1,20,000 के बज़र में तो अभी मैंने आपको 2 लैक्टप के Specification बता दिया तो इनको यार इस Budget Range में इसलिए रखा कई बंदे होते हैं जिनको Gaming भी करनी होती है Lasting भी करनी होती है Creator भी काम करते है, YouTube पे भी काम करते है कोई Website विगारा भी चलाते हैं तो आपके लिए ये Laptop Perfect Deal हो जग भी है अभी बात करते हैं, अगर आपने as a pro काम करना है as a professional काम करना है आपके लिए मैं Laptop बताने लगा हूँ सीवी बात करते है, number 2 की number 2 पर यार मैंने रखा है Asus Zenbook Duo को अगर इस Laptop की बात करूँ सबसे पहले तो आपको dual display देखनी को मिल जाती है design, color अगर आप बहुत पसंद है second display की बात करूँ आपको touch screen देखनी को मिल जाती है अगर आपने as a creator काम करना चाहते है as a professional काम करना चाहते हैं ये laptop भी आपके लिए perfect deal हो जाता है आप long time पे रख सकते हैं आपको बहुत पसंद आने वाला है तो भी इसके main specification की बात कर लेते है display की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती है जो की IPS level display है second display की बात करूँ आपको 12.6 inch की full HD plus display मिल जाती जो की IPS level display जो की touch screen देखनी को मिलेगी processor की बात करूँ आपको i7 10th generation के साथ मिलता storage की बातों को 16 GB RAM मिल जाती आपको 1 TB SSD देखनी को मिल जाती graphic card की बात करूँ मैं सबसे पहले आपको बताने जाता हूँ आपको Nvidia GeForce MX250 भी मिल जाएगा 4 GB graphic card भी मिल जाएगा 6 GB graphic card भी मिल जाएगा अगर मैं इस laptop की बात करूँ इसका price आपको 3 lakh के budget तक भी मिल जाता मतलब जो भी specification आपको चाहिए वो specification आपको इस laptop में मिल जाएगे operating system की बात करूँ आपको Windows 10 मिल जाती है battery की बात करूँ आपको 10 hours का battery लाभ मिल जाता है price की बात करूँ ये specification के साथ आपको 1,20,000 के budget में Asus Zenbook Duo देखनी को मिल जाती है अगर आप extra पे कर जोते हो तो graphic card आपको तगड़ा देखनी को मिल जागा 4GB मिल जागा, 6GB मिल जागा जितना पे करूगे उसके according specification increase होते जाएंगे अभी number 1 की बात करते है number 1 पर यार मैंने रखी है HP Spectre X360 अगर इस laptop की बात करूँ बहुत professionals के पास जब बहुत international creators के पास आपको ये laptop देखनी को मिल जाथ अगर आपने कोई भी heavy software पे काम करना है as a creator काम करना है उसके बाद अगर आपने office के related काम करना है ये laptop आपके लिए perfect deal हो जबता आपको 4K display मिल जाथे जो की touch screen ने इसके main specification की बात कर लेते हैं तो ये display की बात आपको 15.6 inch 4K touchscreen मिल जाथे जो की HP pen के साथ आती है जिसके साथ आप यूज़ कर सकोगे processor की बात करूँ आपको i7 10th generation के साथ मिलता storage की बात आपको 16GB RAM मिल जाथे प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाथे graphic card की बात करूँ budget range एक लाग से start हो जाथे इसका price भी आपको डाई लाग के तक भी पहुंच जाता है जितने भी specification जो भी specification मतलब आपको चाहिए आपको देखने को मिल जाएंगे HP spectrax 360 में तो यार main specification अभी मैंने आपको इन दोनों laptops के भी बता दिये तो अगर आप एज़ा pro काम करते हो आज़ा professional काम करते हो कहीं पर अपने laptop को लेकर जाओगे वो look बहुत सही होने वाली है मैं सच बोलूँगा जितने भी मैं आपको laptop बताऊँगा वो पूरे loaded होने वाले है अगर आप पैसे खर्ज लेते हो ना तो आपके पैसे बिलकुल भी खराब नहीं होने वाले अभी आगी बात करते हैं अगर आपका budget लेट डेड़ लाग से दो लाग हो जाता है इस price range की बात कर लेती है तो यार अभी बात करते हैं अगर आपका पुझेट डेड़ लाग से लेके दो लाग हो जाते है इस प्राइज रेज में मैं आपको सीधा बोलने वालों कि आपके लिए पॉफेक्ट चॉइस हो सकती है Apple MacBook 13 जा Apple MacBook Pro अगर मैं बात करूँ Apple MacBook 13 के वो यार M1 चिप सेट के साथ देखने हो मिलती है अगर मैं बात करूँ Apple MacBook Pro कि मैं बस आपको इतना बोलना चाहता हूं अगर आपने दोनों में से जो भी लेनी है आप ले सकते हो बस आपने 16 GB RAM की और जाना उसके नीचे आपने नहीं जाना 8 GB के और मत जाना इन फ्यूचर आपको मतलब चेंज करनी पड़ जागी कोई उसका प्रॉफिट आपको नहीं होने वाला अगर आप 16 GB के और जल जाते हो आपका एक पैसा भी खराब नहीं होने वाला जो कि आपके लिए पोफेक्ट च्वाइस हो जाती है उसके बाद हम बात करें अगर आप 32 GB के और जाना चाहते हो आप जा सकते हो जतना पे करो कि उसके अपको स्पैसिफिकेशन मिल जाते हैं प्लस मैं आपको इतना बता देना चाहता हूं जो एपल मैकबुक प्रो होती है वह बनी ही यार फॉर क्रेटर्स के लिए बनी ही ड्वालपर्स के लिए अगर आप मैकबुक पोफरेट 24 हो जग दिया तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खत्रम तो यार अभी मैंने आपको इतने लापटाप बता दिया स्टार्ट किया तामने नाटी दाउसे खत्म किया में दो लाग के बज़र तक है तो आई होप कि आपको मेरी वीडियो अच्ये लगी अगरी आपको मेरी वीडियो अच्ये लगी यादुदी को लाइक करते ना हमेंड करते करते ना दोस्तों के भी दोस्तों को बिज़र ना उनको भी कहतना कि चैनल को गदे सब्सक्राइब वीडियो को गड़े लाइक इन इस ना गरां पर कले फॉलो लिंक अब गर आई आए आपको डिस्क्रिप्श्य बॉक्स में देखने को मिल जाएको उसको चटक अलमें पीटे नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ थें